नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar Express, मैं आपके साथ नेहा वर्मा। कोरोना संकट के इस दौर में एक फरवरी को पेश किए गए बजट में आत्मनिर्भर भारत पर तो जोर दिया गया, लेकिन लोगों की उम्मीदों पर सरकार खरी नहीं उतर सकी। लोगों को सरकार से अपेक्षा थी कि इस बजट में कुछ बड़ा ऐलान होगा, जिससे नौकरी पेशा वर्ग को राहत मिलेगी, मगर बजट में ऐसा कुछ भी नहीं मिला। एक आंकड़े के मुताबिक इस बजट से केवल 42 प्रतिशत लोग ही संतुष्ट दिखे, जबकि अट्ठावन प्रतिशत लोग नाखुश हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किए गए इस बजट में कुछ लोगों को तो फायदा होता दिख रहा है, लेकिन बहुत से लोगों के हाथ खाली रह गए। अगर हम ये कहें कि इस बजट में थोड़ी खुशी मिली है तो थोड़ा गम, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। वहीं बजट पर राजनीतिक असर भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस साल असम, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और केरल में चुनाव होने हैं। उनके लिए इस बजट में अलग से घोषणाएं की गई हैं, जबकि चुनावी राज्य पांडुचेरी के लिए बजट में कुछ नहीं है। बजट में तरजीह दक्षिण के राज्यों को अधिक दी गई है। तमिलनाडु में 1.3 लाख करोड़ रुपए की लागत से 3500 किलोमीटर लंबा हाईवे बनेगा। केरल में 1100 किलोमीटर नेशनल हाईवे के लिए पैंसठ हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। असम में 1300 किलोमीटर हाईवे के लिए चौंतीस हजार करोड़ का प्रोविजन किया गया है। सबसे ज्यादा चर्चा वाले राज्य पश्चिम बंगाल के लिए पच्चीस हजार करोड़ रुपए की लागत से 675 किलोमीटर हाईवे बनाने का प्रोविजन है। असम और पश्चिम बंगाल के टी वर्कर्स के लिए 1000 करोड़ रुपए दिए गए हैं। उधर देश भर में कृषि कानूनों के खिलाफ किसान एकजुट होकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। लोगों को उम्मीद थी कि किसानों के उग्र रूप व उनकी मांगों को देखते हुए सरकार उनके लिए कुछ विशेष पैकेज का ऐलान जरूर करेगी, लेकिन हुआ इसके विपरीत। सरकार की ओर से किसानों के लिए कुछ भी ऐसा नहीं किया गया जिससे उन्हें कुछ राहत मिलती नजर आए। अगर हम पूरे बजट पर दृष्टि डालें तो एक बात तो सबसे बेहतर उभर कर सामने आती है, वो ये है कि कोरोना के खिलाफ जंग में सरकार कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। सरकार ने कोरोना वैक्सीन के लिए ना सिर्फ भारी भरकम पैकेज का ऐलान किया है, बल्कि कहा है कि जल्द ही दो और वैक्सीन भी देश के लोगों को उपलब्ध करवाई जाएगी।
बजट में वित्त मंत्री ने 2021 से 2022 के लिए कोविड 19 टीकों संबंधी पैंतीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान तो रखा है, लेकिन सवाल यह उठता है, क्या देश के प्रत्येक नागरिक को टीका मुफ्त में लगेगा, और अगर लगेगा तो कब तक? मोदी सरकार ने अपने बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर और हाईवे निर्माण को लेकर बड़े ऐलान किए हैं। बंगाल से लेकर असम तक में राजमार्गों का निर्माण तक करने की घोषणा की है, लेकिन रोजगार सृजन को लेकर ना तो कोई स्पष्ट बात की गई और ना ही इसे लेकर कोई ठोस रोड मैप दिखाया गया। देश में इस साल कितने रोजगार के नए अवसर सृजित होंगे, इसे लेकर भी कोई स्पष्ट संकेत नहीं दिखे। छह बार रोजगार और तीन बार नौकरियों का जिक्र किया, लेकिन कुछ बताया नहीं कि कितनी नौकरियां देंगे। एक जगह नौकरियों का आंकड़ा दिया है, कहा है कि रिसाइकलिंग कैपेसिटी को बढ़ाकर 2024 तक दोगुना किया जाएगा, जिससे डेढ़ लाख नौकरियां पैदा होंगी, जबकि कोरोना काल के दौरान देश भर में कई लाख लोग बेरोजगार हुए हैं, लेकिन इस ओर सरकार ने कोई ध्यान नहीं दिया। वहीं किसान आंदोलन को ध्यान में रखते हुए ऐसी उम्मीद जताई जा रही थी कि इस बजट में कृषि पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम में मिलने वाले पैसे को बढ़ाया जा सकता है, मगर ऐसा नहीं हुआ। पीएम किसान योजना तहत अभी हर साल छह हजार रुपए मिलते हैं और ऐसी उम्मीदें थी कि इसमें इजाफा हो सकता है, मगर ऐसा नहीं हुआ। अब तक इस योजना का लाभ 11 करोड़ बावन लाख किसान उठा रहे हैं। कई विशेषज्ञ यह मान रहे थे कि मोदी सरकार किसान आंदोलन को देखते हुए यह फैसला ले सकती है, मगर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किए गए बजट में ऐसा कुछ भी नहीं दिखा। कोरोना से प्रभावित अर्थव्यवस्था में लोगों को बूस्टर डोज का इंतजार था, लेकिन उनकी उम्मीदों पर पानी ही फिर गया। इस बजट में किसको फायदा हुआ? हेल्थ सेक्टर को सबसे ज्यादा बजट का इस बार फायदा हुआ है। सबसे अधिक फायदे में रहा है हेल्थ सेक्टर, जिसे 2.38 लाख करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। स्वास्थ्य बजट में 135% की वृद्धि हुई है। यह बजट पहले चौरानवे हजार करोड़ रुपए था, जिसे अब बढ़ाकर 2.38 लाख करोड़ रुपए किया गया है। बुजुर्गों को भी बड़ी राहत। इस बार के बजट में बुजुर्गों को बड़ी राहत मिली है। 75 साल के अधिक की उम्र के लोगों पर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा। हालांकि शर्त यह है कि यह छूट उन्हें सिर्फ पेंशन पर ही दी जा रही है, ना कि अन्य तरीके से हुई कमाई पर, अर्थात बाकी हर तरह की कमाई टैक्स के दायरे में होगी।
बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर में बढ़ा एफडीआई। बजट में इंश्योरेंस सेक्टर में चौहत्तर फ़ीसदी तक एफडीआई का ऐलान किया गया है, जो पहले सिर्फ़ उनचास फ़ीसदी था। इसके अलावा निवेशकों के लिए चार्टर बनाने का भी ऐलान किया गया था। वहीं बैंकों का फंसा हुआ कर्ज भी दूर करने के लिए एक अलग से कंपनी बन रही है, जो इन फंसे हुए कर्ज को बैंकों से लेकर बाज़ार में बेचेगी। ऐसे में बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर में ढेर सारी नौकरियाँ निकलने की उम्मीद है। बजट में किसको नुकसान हुआ? नौकरी पेशा के हाथ लगी निराशा से ये बजट सबसे खराब नौकरी पेशा के लिए रहा। काफ़ी समय से इस बजट से उम्मीद की जा रही थी कि इसमें धारा 80 सी के तहत छूट की सीमा बढ़ सकती है और साथ ही ढाई लाख रुपए तक की कमाई मिलने पर छूट के भी बढ़ने की उम्मीद थी। ये उम्मीद इसलिए भी की जा रही थी क्योंकि पिछले करीब सात सालों से इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। आखिरी बार जुलाई 2014 में ये टैक्स छूट की सीमा दो लाख से बढ़कर ढाई लाख की गई थी और धारा 80 सी के तहत निवेश पर टैक्स छूट की सीमा एक लाख रुपए से बढ़ाकर डेढ़ लाख रुपए की गई थी। लेकिन इस बजट ने उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आम आदमी के लिए कुछ नहीं। देखा जाए तो यह बजट आम आदमी का था ही नहीं। आम आदमी को राहत मिले ऐसी कोई घोषणा नहीं हुई। उल्टा तमाम चीज़ों पर कस्टम ड्यूटी और सर चार्ज लगने से बहुत सारी चीज़ें महँगी हो रही हैं। आम आदमी के लिए यह बजट निराशाजनक रहा। महिलाओं के लिए कुछ खास नहीं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से उम्मीद की थी कि महिलाओं के लिए ज़रूर कुछ खास करेंगी। उम्मीद थी कि महिलाओं को और मज़बूत करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन बजट भाषण सुनकर यूँ लगा मानो महिलाओं पर भी इस बजट में कुछ खास ध्यान नहीं दिया गया। ऑटो पार्ट्स पर ड्यूटी बढ़ी, गाड़ी खरीदना महँगा होगा। कुछ ऑटो पार्ट्स पर कस्टम ड्यूटी बढ़ाकर 15 प्रतिशत की गई है, जिससे गाड़ियाँ महँगी हो सकती हैं। पेट्रोल पर ढाई रुपए और डीजल पर चार रुपए प्रति लीटर एग्री सेस लगने से भी लोगों की जेब पर बोझ पड़ रहा है। रक्षा बजट सिर्फ़ 0.9 प्रतिशत बढ़ाया। डिफेंस का बजट एक प्रतिशत भी नहीं बढ़ा है। इसे तीन पॉइंट लाख करोड़ से बढ़ाकर सिर्फ़ तीन पॉइंट सैंतालीस लाख करोड़ किया गया है। इसमें हथियार खरीदने के लिए एक पॉइंट पैंतीस लाख करोड़ है। पिछले साल हथियारों के लिए एक पॉइंट तेरह लाख करोड़ रुपए दिए गए थे।
आइए जानते हैं क्या है साल 2021 के बजट के प्रमुख बिंदु। देश के सभी वर्गों के लिए क्या खास है? बजट का फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर पर होगा। 22 और फसलों को निर्यात कर सकेंगे किसान। एक हजार ई मंडियां खोली जाएंगी। गेहूं किसानों को एमएसपी के रूप में सात हजार इक्यावन सौ करोड़ रुपए दिए गए। लागत का डेढ़ गुना ज्यादा एमएसपी देंगे। शिक्षा के लिए क्या खास है? 750 एकलव्य मॉडल स्कूल खोले जाएंगे। पीपीपी मॉडल पर खुलेंगे 100 सैनिक स्कूल। 15,000 सरकारी स्कूलों का स्तर सुधरेगा। पोस्ट मैट्रिक scholarship स्कीम के तहत पैंतीस हजार दो सौ उन्नीस करोड़ रुपए छह वर्षों में खर्च होंगे। सभी मजदूरों को ईएसआई के दायरे में लाया जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण को मोनेटाइज करने के लिए विदेशी निवेश लाने का प्रावधान किया गया। कश्मीर में भी पाइपलाइन से गैस पहुंचाएंगे। 100 नए शहरों में पाइपलाइन से रसोई गैस। प्रीपेड स्मार्ट मीटर ज्यादा लगाए जाएंगे। ग्राहक अब खुद की बिजली कंपनी चुन सकते हैं। चार नए नेशनल वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट बनेंगे। जल जीवन मिशन पर दो पॉइंट सतासी लाख करोड़ रुपए खर्च आएगा। शहरों के लिए जल जीवन मिशन लॉन्च होगा। दो पॉइंट छिहत्तर लाख करोड़ का गरीब कल्याण बजट। 100 देशों को कोरोना वैक्सीन देगा भारत। पीपी के तहत 2000 करोड़ से अधिक की सात बंदरगाह परियोजनाओं की घोषणा। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को 20,000 करोड़ रुपए की पूंजी देने का प्रस्ताव। सरकार को सबसे ज्यादा कमाई टैक्स से होने जा रही है। पिछले साल सरकार को टैक्स के जरिए 19 लाख करोड़ मिले थे। इस साल 17% ज्यादा यानी 22.17 लाख करोड़ रुपए मिलने की उम्मीद है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.